नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम आपको Microsoft Excel में today function को कैसे अप्लाई करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, today function को अप्लाई करके मैं यहाँ पे आपको करंट डेट, येस्टरडे, टुमारो, कोई भी एक्सपेक्टेड डेट को आप यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करके निकाल सकते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको टुडे मतलब कि करंट डेट को निकाल के दिखाऊंगा। इसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला में आपको लिखना होगा equal today, first bracket open close. Just ये हो गया फॉर्मूला। जस्ट सिंपल आपको एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए करंट डेट जो है वो यहाँ पे आ चुका है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे येस्टरडे को निकाल के दिखाऊंगा। तो येस्टरडे को निकालने के लिए भी आपको यहाँ पे today formula को अप्लाई करना होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे equal today first bracket open close minus one, मतलब कि करंट डेट से एक दिन को आपको यहाँ पे माइनस करना होगा। जस्ट एक बार एंटर प्रेस करना होगा। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए येस्टरडे का डेट जो है वो यहाँ पे निकल के आ चुका है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आपको टुमारो को निकाल के दिखाऊंगा। इसके लिए आपको यहाँ पे सेम today formula को अप्लाई करना है, equal today first bracket open close plus one. Just एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए टुमारो का जो डेट है वो यहाँ पे निकल के आ चुका है। तो दोस्तों येस्टरडे को निकालने के लिए आपको यहाँ पे टुडे से माइनस वन करना है और टुमारो को निकालने के लिए आपको यहाँ पे टुडे के साथ प्लस वन कर लेना है। तो येस्टरडे और टुडे कैलकुलेट हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप आज से पंद्रह दिन बाद कौन सा डेट है वो आप देखना चाहते हो तो आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखना है। तो करंट डेट के साथ आपको यहाँ पे फिफ्टीन डेज को ऐड करना होगा। तो हम यहाँ पे करंट डेट के लिए फॉर्मूला लिखेंगे equal today first bracket open close plus fifteen. Just एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए वो डेट आ चुका है, मतलब कि करंट डेट के साथ पंद्रह दिन जोड़ के जो डेट होगा वो यहाँ पे देखिए आ चुका है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे करंट डेट से पंद्रह दिन आगे का जो डेट है वो यहाँ पे निकाल के दिखाऊंगा। तो इसके लिए भी आपको यहाँ पे सेम फॉर्मूला अप्लाई करना है, equal today first bracket open close minus fifteen. Just एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए करंट डेट से जो पंद्रह दिन आगे का डेट है वो यहाँ पे देखिए निकल के आ चुका है। आप यहाँ पे सेम फॉर्मूला अप्लाई करके किसी भी आगे का डेट दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, इससे पहले का भी डेट आप अपने हिसाब से कैलकुलेट करके निकाल सकते हो। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में today function को अप्लाई कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.